हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? बढ़िया है। उम्मीद करते हैं कि आप और आपका परिवार पूरी तरीके से स्वस्थ होगा और आप पढ़ाई कर रहे होंगे। हम लोग जल्दी से चलते हैं, अपने टॉपिक खत्म करते हैं। आज हम लोग लेके आए हैं आपके लिए स्पेशली एक नया टॉपिक, जिसमें हम देखने जा रहे हैं यहाँ पे गन्ने का, यानी जो हमारा Sugarcane होता है उसका जो ग्रास हॉपर होता है वो क्या होता है, उसका डिस्ट्रीब्यूशंस क्या है, पौधे पे किस तरीके से वो खाता है, उसके डैमेजिंग पार्ट्स क्या हैं एंड उसकी बॉडी क्या है, लाइफ साइकिल्स क्या है एंड उसके कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशंस के फॉर्म में एंड प्रिवेंशन कैसे करेंगे उनके बारे में कंप्लीट करेंगे और लास्ट में थैंक यू बाय बाय करेंगे, लेकिन टॉपिक को खत्म करने के बाद। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। आप यदि आप पीडीएफ मिल गया होगा, नोट्स बना चुके होंगे तो बेस्ट ऑफ बेस्ट है, नहीं तो मेरे साथ डायरी पेन अच्छे से लेके बैठ जाओ, ठीक। अच्छे से एकदम नोट्स हिंदी मिक्स करना है, इंग्लिश मिक्स करना है, जो भी मिक्स करना है मेरे साथ आप कर सकते हैं। पूरी तरीके से आजाद है, स्वतंत्र है, क्योंकि हम स्वतंत्र भारत में रहते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलते हैं यहाँ पे बात करते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। टॉपिक के ऊपर सबसे पहले आते हैं तो हमारे पास दिखता है हमारा यहाँ पे Sugarcane का पेस्ट, यानी Pyrilla perpusilla की बात करते हैं। सबसे पहले बात करें यहाँ पे मिडिल पॉइंट्स, यानी छोटे-छोटे बातों की, कि आखिरकार ये Sugarcane का लीफ हॉपर है ये कहाँ-कहाँ मिलेगा। सबसे पहले बात करते हैं Sugarcane, एक मोस्ट इंपॉर्टेंट, अ, केस है हमारे, अ, मतलब Sugarcane का जो पेस्ट है, ठीक। भारत जो गन्ना, मतलब एक, एक लाइन बोले तो गन्ना भारत के लिए इंपॉर्टेंट है। क्या गन्ना भारत के लिए इंपॉर्टेंट है ये आप जानते हो, क्योंकि यहाँ पे पैदावार काफी ज्यादा है और ये नगदी फसल के रूप में उगाया जाता है, यानी ये एक रि-, ऐसा फसल है जिसको इंपॉर्टेंट क्रॉप के रूप में गवर्नमेंट भी देखती है और हमारा पूरा पूरा जो, अ, कह सकते हो बिहेवियर है वो गन्ने, खासकर हम यूपी वाले भैया हैं, यूपी वाले में दो ही चीज फेमस है, या फिर लठ या फिर गन्ना, ठीक, या फिर लठ मिलेगा या फिर गन्ना मिलेगा, दो चीज तो मिलेगा ही मिलेगा यूपी में, चाहे कुछ मिले ना मिले। तो यहाँ के लिए हम लोग क्या लेके आए, गन्ना लेके आए, और ये इंडिया के लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिक तरीके पर। हम लोग गन्ना का उत्पादन विश्व लेवल पे काफी अच्छे से करते हैं और चीनी जो है हमारा वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो इसी तरीके से हम देखें तो ऐसा मानते हैं गन्ने की खेती होगी भैया, जोरदार होगी, तो वहां पे क्या होगा, वहां पे कीड़े मकोड़े भी लगेंगे। उस कीड़े मकोड़े में सबसे जो इंटेलिजेंट कीड़ा होता है यानी पेस्ट होता है वो कौन है, यहाँ पे गन्ने का ग्रास हॉपर, जिसको हम लोग बोलते हैं Sugarcane ग्रास हॉपर बोलते हैं, यानी Pyrilla perpusilla है। क्यों इंपॉर्टेंट है हम बारी बारी देखेंगे और यहाँ पे सबको इंडिविजुअली देखेंगे। और ये Pyrilla perpusilla इतना ज्यादा नुकसान करता है, काफी ज्यादा नुकसान करता है, यानी ये कह सकते हो कि यहाँ पे जो केसेस हैं इसके डैमेजिंग पार्ट्स के वो काफी ज्यादा होते हैं या फिर आपको दिख-, होने, होते हुए दिख जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं Pyrilla perpusilla की पूरी पूरी कंडीशंस की। क्या करेंगे, वर्कर की, यानी Pyrilla perpusilla अगला अगला कंडीशन मिलेगा, लेकिन जो वर्किंग पोजीशन है उसमें क्या करता है। वर्किंग पोजीशन में बात करते हैं यहाँ पे लीफ हॉपर की। सबसे पहले बात करेंगे इसकी और क्राइटेरिया की, यानी क्लासिफिकेशन की। क्लासिफिकेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप जरूर देखिएगा क्लासिफिकेशन को, इसलिए ताकि आप पेपर में जब भी क्लासिफिकेशन करेंगे आपके नंबर में एक या दो नंबर की बढ़ोतरी हो जाती है, टीचर को एक बेहतर रिस्पॉन्स मिलता है आपके क्लासिफिकेशन से। और ध्यान दीजिएगा भाई बहन, एक लाइन बोल रहा हूं, क्लासिफिकेशन करते समय आप एकदम टोटली माइंड कॉन्सेप्ट लगा करिएगा, एक भी लाइन गलती नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले बात करते हैं इसके किंगडम। आपको पता है कि एनिमेलिया से बिहेव करता है। एंड बात करते हैं हम लोग यहाँ पे फाइलम की, तो आर्थ्रोपोडा है, हम लोग जानते हैं क्या है, आर्थ्रोपोडा है। आर्थ्रोपोडा के क्लास की बात करते हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पे वो है इंसेक्टा। हमारे वर्ल्ड वाइड में सबसे ज्यादा इंसेक्टा ही कवर करते हैं हमारे एनिमल्स को। और उसके बाद ऑर्डर की बात करेंगे, हेमीपेट्रा आ जाएगा, क्या हेमीपेट्रा है। उसके बाद हम फैमिली की बात करेंगे, लोफोपोडियाई आ जाएगी। एंड हम जीनस की बात करेंगे, Pyrilla आ जाएगा। एंड स्पीसीज हमारा पेस्पुला, ठीक। ये जो पेस्पुला है, Pyrilla जो पेस्पुला है, इसके बारे में ध्यान से देखना क्योंकि यही हमको पढ़ना है। ये रहा इसका चरित्र चित्रण, यानी ये पूरा इसका डायग्रामिक स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हो, ठीक। तो यही इसी को ध्यान से पढ़ना होगा और टॉपिक वाइज टॉपिक पढ़ना होगा, ठीक। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशंस की। क्या करेंगे, डिस्ट्रीब्यूशंस की बात करेंगे। भैया ये जो डिस्ट्रीब्यूशंस हैं यानी वितरण, वितरण का मतलब होता है ये आखिर पाया कहां जाएगा, क्या ये पाया कहां जाता है। तो आपको बता दूं, एक लाइन यहां पे दिया होगा, Sugarcane का जो लीफ हॉपर है, क्या है, जो Sugarcane का लीफ हॉपर है वो कॉमनली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है थ्रू आउट इंडिया में, मतलब पूरे भारत में पाया जाएगा। और ये काफी का रिकॉर्डेड यानी देखा जाए सबसे ज्यादा जो एरिया है वो उत्तर प्रदेश में मिल जाएगा और मध्य प्रदेश में मिल जाएगा और महाराष्ट्र, यानी यू मतलब ये खास करते हो कि इंडिया के सारे इलाकों को छोड़कर ये प्रेम, आ, मतलब देश प्रेमी है, यानी राज्य प्रेमी है केवल तीन ही लोगों का, या फिर यूपी वाले भैया के पास, या फिर मध्य प्रदेश वाले भैया के पास, या फिर महाराष्ट्र के पास ये जाएगा, क्योंकि गन्ना का उत्पादन जो होता है इस एरिया में थोड़ा ज्यादा होता है और यहाँ पे लोग थोड़ा चाव से खेती करते हैं किसका, गन्ने का। ओके, यदि हम यूपी के अंदर बात करें तो यूपी के अंदर मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि आपके यूपी के अंदर जो जिले हैं वो कौन-कौन से हैं, यानी यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे तो भैया पता है कि मेरठ में गन्ना ज्यादा होता है, मुजफ्फरनगर में गन्ना ज्यादा होता है, एंड जो हमारे पास हमारी सहारनपुर की डिस्ट्रिक्ट है, हरदोई है, वहां पे काफी, बरेली है, वहां पे हम लोग की तरफ थोड़ा कम होता है। यहाँ पे हम लोग का जो इलाका है थोड़ा मिर्जापुर वाराणसी की तरफ गन्ने कम होता है, यहाँ पे धान गेहूं ज्यादा होता है। तो ये जो आपके दिख रहा है कि मेरठ, मुजफ्फरनगर और यहाँ पे सहारनपुर की जो डिस्ट्रिक्ट है आसपास की, वहां पे गन्ना ज्यादा होता है, इसलिए वहां का जो Sugarcane का जो प्रॉब्लम है, ठीक, लीफ यहाँ पे लीफ हॉपर का वो भी ज्यादा देखने के लिए मिल जाएगा। तो रही बात ये आपके डिस्ट्रीब्यूशंस की। अब बात करते हैं यहाँ पे फूड प्लांट्स के एरिया पे। आखिरकार ये जो Pyrilla perpusilla है ये मेजर पार्ट तो हमको Sugarcane के अंदर दिखाता है। जब ससुरा Sugarcane इसका इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, जब Sugarcane नहीं होता तो ये काफी दूसरे फसलों को काफी ज्यादा नुकसान करता है, यानी दूसरे फसलों पे लगातार हमला करता रहता है। यानी गन्ने का प्रमुख कीट तो है ये है, मतलब गन्ने पे तो पाया जाएगा, लेकिन जब इसको गन्ना नहीं मिलता तो अपने आप को सरवाइव करने के लिए ये अलग से प्लेटफॉर्म बना लेता है। देखो क्या क्या बनाएगा भैया, देखो आल्सो अटैक्स, यहाँ पे जो हमारा जो क्या होगा, मक्का होगा, मक्के में आपको दिख जाएगा, मक्के के अंदर, गेहूं के अंदर जो हमारी ढेर सारी, अ, बाजरा होती है उसमें मिल जाएगा, हमारा ढेर सारा जो चरी होता है, यानी जितने भी मोनोकाट होते हैं, एक लाइन सुन लो, क्या जितने भी मोनोकाट होते हैं, मोनोकाट के अंदर ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, सूडान चरी हो गया, यानी जो हमारी भैंस खाती है वो भी हो गया, और डिफरेंट डिफरेंट जो टाइप्स के घास है, चारे, हरे चारे हैं, उनमें काफी ज्यादा हमला करता है। यानी मोनोकाट के स्पीसीज जो होते हैं उनमें ज्यादा अटैक करता है हमारा Pyrilla perpusilla. ये लाइन याद रखना। यानी कह सकते हो कि जितने भी हमारे मोनोकाट वाले लोग हैं, क्या हैं, मोनोकाट्स वाले लोग हैं, मोनोकाट वाले जितने भी पौधे होंगे उनमें ज्यादा अटैक करता है Pyrilla. ओके, अब ध्यान देना ये टाइम, समटाइम कभी-कभी ऐसा होता है कि जो भी ये इनको ये भी ना मिले, पहले Sugarcane नहीं मिला, अब उसके बाद ये लोग ना मिले तो क्या करता है, sometime this pest is found in भिंडी, मतलब भिंडी में मिलेगा, ठीक, भिंडी की जो तना होती है, तना छेदक, वहां पे मिल जाता है। अब करेला, करेला के अंदर घुस जाता है, कलीफ्लावर यानी फूल गोभी के अंदर मिल जाएगा, क्या, फूल गोभी के अंदर ये पाया जाता है। और लेकिन इसको ध्यान दें कि Pyrilla के लिए जो सब्जियां होती हैं यानी डाइकाट जो प्लांट्स होते हैं वो सेकेंडरी हमारे होस्ट होते हैं, मतलब इनमें ज्यादा ये काम करता नहीं, जिंदा उंदा रहेगा, फिर इनको बा-, बाद में यदि कोई मटेरियल मिलेगा तो वहां पे वो सर्वाइव कर लेता है, ठीक। मतलब not alternate, alternative host plants of Pyrilla, मतलब ऐसा नहीं है कि लगातार अल्टरनेट करते रहते हैं। अब जब मेजबान पौधे इनको नहीं मिल पाते ऊपर वाले मोनोकाट वाले, तो ये इन पे अटैक करना चालू कर देता है, ठीक। अब देखो थोड़ी सी बात आगे बढ़ती है, यहां पे बात करते हैं जनरल अपीयरेंस की। आखिरकार भैया दिखेगा कैसे, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। दिखने वाले में कहानी में इसलिए इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे आखिर ये होगा कैसा, हम इसको पहचाने कैसे। यदि भैया जवान है, मतलब एडल्ट है, एडल्ट की स्टेज में इनको देखा जाए, क्या एडल्ट स्टेज में इनको देखा जाता है तो ये क्या मिलेंगे, इनके एडल्ट स्टेज में ये काफी ब्राउन कलर के दिखाई देंगे। कैसे दिखाएंगे, ये ब्राउन कलर दिखाई देते हैं। ब्राउन कलर के साथ साथ ये काफी एक्टिव होते हैं, मतलब आप छू, छू नहीं सकते इनको, पकड़ नहीं सकते, भाग जाएंगे। काफी एक्टिव होते हैं और एक्टिव होने के साथ साथ इनकी जो बॉडी की कंडीशंस होगी वो लेके 8 से लेकर 10 एम एम, क्या 8 से लेकर 10 मिलीमीटर लंबाई इनकी देखने के लिए मिल जाएगी, ठीक। अब उसके बाद अब बात करता है जो बॉडी की पार्ट्स होंगे वो कैसे होंगे। हेड पाया जाएगा, मतलब इनके ऊपर जो शरीर होता है, खोपड़ा होगा, यानी खोपड़ी पाया जाएगा। खोपड़ी के ऊपर आगे एक प्रोबोसिस लगा होगा, यानी सुंड लगा होगा मच्छर के जैसा, ठीक, क्या लगा होगा, सुंड, सुंड लगा होगा कहाँ पे, इंटीरियर पे। और ये जो सुंड लाइक स्ट्रक्चर्स हमको इंटीरियर पार्ट पे देखने के लिए मिल जाएगा। और बात करते हैं जो इनकी आइस होती है, यानी आंखें होती हैं प्यारी प्यारी, जो इनकी अखियां होती हैं वो रेड रेड होता है, यानी लाल कलर की हल्का सा रेडिश होते हैं इनके आंख, जो आइस होती है वो लाल कलर होती है, ये चीज ध्यान देना। और जो इनकी पूरी बॉडी होती है वो हल्का सा कह सकते हो कि मोम वॉक्स जो होता है मोम से, मतलब मोमी पदार्थ से, सफेद कलर के पदार्थ से और रंगा होता है, ठीक, ये लाइन आप याद रखिएगा। अब इनके बॉडी के अंदर बात करें कि कीट के ऊपर की जो पॉइंट्स होती है, क्या कीट के ऊपर की पॉइंट्स होती है, वहां पे तो एक हल्का सा कवच पाया जाता है काइटिन की, एंड जो नीचे की यदि हम टांग की बात करें तो इनमें छह टांगे होती हैं, तीन पैर इधर और तीन पैर इधर, और दो अंटीने होते हैं मैसेज को रिसीव करने के लिए, ठीक। आगे ये तो बात आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। अब ये चीज ध्यान देना, इनके लाइफ साइकिल्स की जब बात करते हैं हम लोग, हिस्ट्री की बात करते हैं, क्या करते हैं, इनके इतिहास की बात करते हैं, भैया जीवन में क्या क्या करेगा वो भी तो बड़ा इंपॉर्टेंट है, फलाने क्या किया तो ये भी क्या करेगा, इसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पे जब लाइफ लाइफ हिस्टोरी की बात करते हैं, इनके लाइफ साइकिल्स की बात करते हैं, सबसे पहले बात आता है भैया ये साल भर प्रजनन करते हैं, आदमी की तरह होते हैं, ऐसा नहीं है कुत्ते की तरह होंगे, एक समय इनका सिचुएशंस आएगा, ठीक। मतलब इनमें जो रिप्रोडक्शंस हैं वो आ, कह सकते हो कि नॉर्मल हर समय देखने के लिए मिल जाता है, लेकिन इनके भी फिक्स टाइमिंग होती है, ठीक। और जो फीमेल ईग होती है वो हमको मिल जाएगी अक्टूबर टू नवंबर ज़्यादा देखने को मिलेगी, क्या अक्टूबर टू नवंबर, और समर में हमको अप्रैल टू मई के अंदर काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिल जाएगा। मतलब कहने का यहाँ पे ये है एक बड़ी सी चीज़ कि जो हमारी फीमेल होती है वो गर्मियों के दौरान, यानी जो हमारा अप्रैल होता है, अप्रैल के दौरान इनके निचले सतह पे, यानी इनके जो फीमेल की बॉडी होती है उसके निचले मतलब अप लोअर सरफेस पे हमारे अंडे हो जाते हैं। क्या अंडे आ जाते हैं, कितने अंडे आएंगे बोल रहा होगा इधर 300 से 500। देखो 300 से 500 अंडा एक फीमेल हमारा कैरी करती है, एक फीमेल के अंदर 300 से 500 अंडे आ जाएंगे, अंडे भी आ गए। अब यहाँ पे देखने के दौरान यह है कि अप्रैल में अंडे आ गए, कितने, 300 से 500 तक। अब क्या होता है, जैसे जैसे सर्दी आती जाएगी, यानी अक्टूबर से नवंबर, अक्टूबर नवंबर 60 डेज की बात करें, अक्टूबर से नवंबर के दौरान क्या होता है, जितने भी हमारे अंदर Sugarcane होता है उसके ऊपर ये क्या करेंगे, अंडे दे देंगी। यानी इनके अंडे आ, मतलब इनका फर्टिलाइजेशन टाइम कहाँ होता है, वो होगा यहाँ पे अप्रैल के अंदर, लेकिन जो अंडे बाहर निकलते हैं वो कब निकलते हैं, विंटर मौसम में निकलते हैं, यानी अक्टूबर टू नवंबर के अंदर मिल जाएंगे। ये बात आप याद रखिएगा। अब बात करते हैं अंडे की।
जो अंडा होगा कैसा होगा, जो अंडा होता है वो छोटा होता है, कैसा होता है, स्मॉल होता है, लेकिन एग लाइक स्ट्रक्चर्स में होगा। कैसा होगा, ओ, ओवल होगा, ओवल लाइक स्ट्रक्चर में दिखाता है। एंड यहाँ पे ये बात करना, ये हल्के से आपको बता दें कि ये, आ, वाइट, वाइट ग्रीनिश होता है, यानी हल्का सा ग्रीन और हल्का सा रेड कंडीशन, मतलब सॉरी हल्का सा ग्रीन और हल्का सा व्हाइट कंडीशन में आपको दिखाई देगा यदि कलर की बात करेंगे। यानी पत्तियों में आप इनको देखोगे तो पहचान नहीं पाओगे ढंग से कि अंडा ही है कुछ और है, मतलब दूर से देखने पे पता नहीं चलता। ठीक, अब यहाँ पे बात करते हैं और ग्रीनिश होता है, ग्रीनिश इन कलर, व्हाइट होता है, पहले व्हाइट की बात कर रहा है। एंड कवर की बात करेंगे, इनके ऊपर एक कवर एरिया होता है जिसको व्हाइट फिलामेंटस एरिया बोलते हैं, यानी इनके ऊपर, यानी ये तो ग्रीनिश कलर में दिखाई दे रहा है, लेकिन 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 जो मादाएं होती हैं, जो फीमेल होती हैं, फीमेल का जो एनस पार्ट होता है, ये लाइन बहुत ही ध्यान जो फीमेल होती है उसकी जो एनस पार्ट होती है, एनस पार्ट के नीचे, क्या एनस पार्ट के नीचे हमारा एक ट्रॉप, क्या बोलते हैं उनको, ट्रॉफ द्वारा, एनस का जो ट्रॉफ एरिया है, ट्रॉफ द्वारा क्या निकलता है, एक लिक्विड का सिक्रेशन होता है, एक सफेद कलर का व्हाइट फिलामेंटस मटेरियल का सिक्रेशन होता है। और जो ये व्हाइट फिलामेंटस एरिया होता है वो अंडों को चिपकाता है, कहां से, स्पेशली लीफ से। यानी जो पत्तियां होंगी, ध्यान समझना, ऐसी बड़ी सी ये क्या हो गई, ऐसी बड़ी सी पत्ती हो गई, इस पे हमारे अंडे पाए जा रहे हैं, इस पे अंडे जितने भी हैं उनको पाया जा रहे हैं। इस अंडे को चिपकाने के लिए, यहाँ पे स्थिर रखने के लिए क्या होगा, हमारे पास मटेरियल होना चाहिए। कौन सा मटेरियल, यही व्हाइट कलर का म्यूकस फिलामेंटस मटेरियल होता है जो इसको चिपकाता है। एंड दूसरी बात करें, ये जो अंडे होते हैं उनकी पांच पांच लाइनें होती हैं, तीन से पांच, यानी ऐसे जो ऐसे देखो, एक लाइन यहाँ पे हो गई, एक लाइन यहाँ पे पाई जा रही है, ठीक, अब एक लाइन यहाँ पे पाई जा रही है, तो ऐसे ऐसे करके तीन से पांच लाइनें इनकी बनी होती है। ये लाइन आप रखना, थ्री से पांच लॉन्गिट्यूडनल रो होता है कंटिन्यूइंग, जिसमें हमारे पास पर मतलब पर रो में हमको तीन तीस से लेकर पचास अंडे दिखाई देते हैं। मतलब ये जो रो होगा इसमें हमको तीस से पचास अंडे दिखाई दे देंगे। अब अंडा भी आ गया, दे भी दिए, मतलब फीमेल हमारा आ, कहीं ना प्रेग्नेंट भी हो गई, वो अंडा भी दे दी, ठीक, मतलब अंडा ग-, अपने बॉडी में भी रख ली, बाहर निकाल भी दी, अब उसके हमने साइज भी पता कर लिया, कैसे चिपकेगा ये भी पता कर लिया। अब बात होती है हैचिंग की। हैचिंग का मतलब होता है अंडा हमारा कैसे बाहर आएगा। बाहर आने की जब बात करते हैं तो गर्मियों के दिन में, गर्मियों के दिनों में लगभग लगभग ऐसा मानते हैं कि सात से बाईस दिन के अंदर, क्या आफ्टर निम्फ, यानी सात से बाईस दिन के अंदर हमारे पास एक निम्फ का उत्पादन होता है, एक निम्फ का फॉर्मेशन होगा। ये जो निम्फ होता है, यानी समस्याएं, मतलब, आ, सॉरी, जो हमारे अंडे हैं उनमें 7 से 22 दिन बाहर आने पे हमारे क्या होने लगते हैं, अंडे से बच्चे निकलेंगे। बच्चे का जो पहला फॉर्म होगा वो एक लार्वल कंडीशन से डेवलप कंडीशन होता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, निम्फ बोलते हैं। क्या बोलते हैं, निम्फ बोलते हैं। अब जो निम्फ होता है इसका जो कलर होता है वो सफेद होता है, लेकिन ये साइज इसकी क्या होती है, छोटी होती है, यानी ये साइज में छोटा होगा। क्या होगा, साइज में छोटा होगा और कलर में कैसा होगा, व्हाइट होगा, साइज में छोटा होगा। ये लाइन याद रखना। इनकी जो साइज होती है वो कितनी होगी, इनकी साइज वन एम एम की होती है। और ध्यान देना, गर्मियों के समय में जो समर का सीजन है उसमें ये काम टाइम कम लगता है, 7 से 22 दिन लगता है। लेकिन जैसे जैसे हमारे विंटर सीजन यानी जो हमारा ठंडी का सीजन आता है उसमें हैचिंग का जो पीरियड होता है, यानी अंडे से बच्चे निकलने का जो पीरियड होता है वो इंक्रीज कर जाता है, यानी बढ़ जाता है। ये लाइन आप याद रखिएगा। ये देखो हमारे पास एक लाइफ साइकिल्स है, आपको कलर कॉम्बिनेशन ज़्यादा दिखाई दे रहा होगा, कोई बात नहीं, ठीक। यहाँ पे बात करते हैं सबसे बढ़िया चीज़ हमारे पास क्या दिखाई दे रही है, एक अलग अलग जनरेशन पॉइंट्स हैं। हम थोड़ा सा लाइट कम करें, चलो भाई लाइट कम कर दिया। वैसे मैं ब्लैक ब्लैक दिखूंगा, वैसे भी व्हाइट देख के क्या करोगे, रोज रोज देख ही रहे हो, ठीक। सबसे पहले बात करते हैं स्टार्टिंग कहाँ से होगा। ये देखो मेरा माउथ एरिया है, क्या है ये माउथ एरिया, यानी यहाँ से हमारा पूरा बनेगा। ये देखो हमारा एक एडल्ट दिखाई दे रहा है, ठीक, इसने अंडे दिया होगा, ये एग लगा है, एक का एक लेयर होगा, इसमें हमारे कितने होंगे, 30 से लेकर 50 एग होंगे। कितने होंगे, 30 से 50 एग होंगे। अब एग क्या करेगा, जाएगा कहाँ पे, स्पेशली फीडिंग करेगा। फीडिंग करेगा, क्या करेगा, फीडिंग करेगा। फीडिंग करने के बाद हमारे पास ये इस, इस एरिया से न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करेगा गन्ने के। अब उसके बाद इंसाइटर हमारे पास एक हल्का सा क्या निकलेगा, एक हमारे पास, अ, मतलब लार्वा जैसा कंडीशन दिखाई देगा। अब लार्वा से क्या होगा, यहाँ पे हमारे पास लार्वा जो होगा वो डेवलप करेगा। डेवलप करने के बाद एक प्यूपा का फॉर्मेशन करेगा और प्यूपा के बाद हमारा निम्फ का फॉर्मेशन होगा। यानी ये 3 generation per year in rice के अंदर हम लोग बात करें कि ये यदि गे-, चावल में पाया जाता है तो एक साल में 3 कंडीशंस को रिप्रेजेंट करता है। यंग स्टेज को कवर करेगा, प्यूपा कवर करता है एंड लार्वल कंडीशंस को रिप्रेजेंट करता हुआ दिखाई देगा, ठीक। अब हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा और आगे, या आखिर भैया जो निम्फ है वो कैसा होगा। इंपॉर्टेंट ये भी है कि निम्फ को भी जानना जरूरी है। क्या है, निम्फ को भी जानना जरूरी है क्योंकि इसी से काम चलाना है पूरा। अब जब इसी से काम चलना है तो इसको भी देखना भी जरूरी पड़ेगा। सबसे पहले बात करते हैं यहां से हम लोग पॉइंट नंबर फर्स्ट की, और हमको मिलता क्या है कि सबसे पहले बात करते हैं जो निम्फ होता है वो स्टार्ट टू मतलब यहाँ पे हमारे पास जितने भी स्टॉक होते हैं, सेल्स शेप होते हैं एंड जितने भी कंडीशंस होते हैं वहां से बात करें तो वो हमारे जो पत्तियां होती हैं, क्या होती हैं, पत्तियां होती हैं, उनको वो चूसना स्टार्ट कर देता है। यानी पत-, निम्फ जो होता है वो काफ़ी एक्टिव फॉर्म में, क्योंकि उनको डेवलपमेंट चाहिए और डेवलपमेंट के लिए न्यूट्रिशन चाहिए, तो वो क्या करता है, जहाँ पे पाया जाएगा वहाँ से न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करने लगता है और जो न्यूट्रिशन को एब्जॉर्ब करने करते करते ये एक लंबा टाइम गुजारता है। इसका जो लाइम मतलब टाइम होते हैं गर्मियों में लगभग लगभग डेढ़ से दो महीने और सर्दियों में आठ महीने तक ये अपनी पोजीशंस को बनाए रखेगा। क्या करेगा? पोजीशंस को बनाए रखेगा। लेकिन जब वयस्क बन जाता है तो जैसे ही एडल्ट बनेगा तो एडल्ट कंडीशंस में ध्यान देना, जब हमारे पास ये जितने भी हमारे पार्ट्स हैं, निम्फ है, निम्फ का जो पार्ट्स है वो हमको क्या दिखाई दे रहा है, वो हमको यहाँ से नजर आ रहेगा कि छः से आठ वीक्स होता है समर कंडीशन में, लेकिन विंटर में चार मंथ हो सकता है। लेकिन हम टोटल स्पेन की बात करते हैं, एडल्ट मेल की बात करते हैं तो पाँच से सात वीक तक, यानी डेढ़ से दो महीना, ठीक। और जो फीमेल होती है वो पाँच से आठ वीक, ये भी लगभग लगभग दो ही महीना जिंदा रहती है, ठीक। और यहाँ से बात करते हैं कि ये दोनों कंडीशन अपने अल्टरनेट कंप्लीट जो होती है इनकी साइकिल, यानी पूरी जो इनकी लाइफ साइकिल्स होती है वो कंप्लीट हो जाती है चालीस से साठ दिनों के अंदर। क्या चालीस से साठ दिनों के अंदर इनका मौसम, यानी मानसून के मौसम की बात करें, मानसून के मौसम में ये पूरा कंडीशंस को कंप्लीट करा देते हैं, ठीक। अब जैसे रिकॉर्डेड की बात करेंगे, ओवरलैपिंग की बात करेंगे कि आखिरकार रिकॉर्डेड कंडीशंस क्या हैं। मानसून में एक काम हो जाता है, जो Pyrilla perpusilla है इनकी अलग-अलग स्पीसीज हैं, क्या हैं, अलग-अलग स्पीसीज हैं। जो अलग-अलग स्पीसीज हैं वो अलग-अलग मतलब मौसम में पाई जा रही हैं, मतलब अलग-अलग स्पीसीज अलग-अलग मौसम में पाई जा रही है। जब अलग-अलग स्पीसीज अलग-अलग मौसम में पाए जाएंगे तो अलग-अलग तरीके से वो कहीं ना कहीं डैमेज भी करेंगे हमारे Sugarcane को। तो सबसे बड़ी बात होती है कि पहली, दूसरी और तीसरी और चौथी जो इस, इसकी पीढ़ियां होती है वो अंडे देने की जो अवधि होती है क्रमशः अप्रैल में पहला जो अंडा निकलेगा इनका अप्रैल में निकलता है, दूसरा अंडा इनका जून में निकलता है और तीसरा अंडा इनका अगस्त में निकलता है और चौथा अंडा जो इनका होता है नवंबर में होता है। इसके वजह से ये लगातार साल भर, क्या लगातार लगभग लगभग ये साल भर अपने पूरे के पूरे कह सकते हो कि, अ, नवंबर दिसंबर में चौथा अंडा निकल जाएगा, तो साल भर ये पूरा एक्टिविटी कंप्लीट करते रहते हैं। एक आध दो महीना इनका खाली होता है, जब गन्ने की कटाई हो जाती है तब की बात कर रहे हैं। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ से जब गन्ने कटाई हमको मिल जाएगा तो सबसे बड़ी बात है डैमेजिंग की, क्योंकि डैमेज भी करना बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है। यानी डैमेज क्या करते हैं ये चीज़ ध्यान देना। डैमेज में हम देखते हैं तो बोथ, यहाँ पे निम्फ की बात करेंगे और एडल्ट की बात करेंगे, दोनों के साथ साथ हम बात करेंगे। निम्फ और एडल्ट की बात करेंगे, वो सक करते हैं, क्या करते हैं, सक करते हैं, दोनों सक करते हैं, चूसते हैं अपने रोस्टम के द्वारा, यानी आगे के जो उनके थुथुन होते हैं, हिंदी में कहें तो आगे के जो उनके थुथुन होते हैं या फिर प्रोबोसिस एरिया होता है, उसके द्वारा वो क्या करते हैं, वो सक करते हैं। किसको सक करेंगे, जितने भी हमारे, अ, लीफ हॉपर, मतलब लीफ है, गन्ने की है, किसी भी प्लांट्स की है, उसके जो लीफ हैं वहां से जो रस होती है पत्तियों की, उनको वो चूस जाते हैं, यानी पत्तियों की जूस को ये क्या करते हैं, लगातार एब्जॉर्ब कर लेते हैं, अवशोषित करते हैं, ठीक। और ये ध्यान देना किसके द्वारा करेंगे, रोस्टम के द्वारा करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट तो यहाँ पे निकल जाता है, क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट तो निकल जाता है, आप इसको नोट कर, कर सकते हैं, कोई कंडीशन इसमें है नहीं कि नहीं कर सकता।
अब बात करना कि यहाँ पे जैसे जैसे ये थोड़ा बड़े होते हैं, क्या जैसे जैसे ये बड़े होते हैं और इनके जैसे ही पत्तियों को सूखने लगेंगे, मतलब पत्तियाँ सूखने लगेंगी, रीजन इसके पीछे ये है कि ये न्यूट्रिशन लगातार वहाँ से लेते हैं और जो पत्तियाँ होती हैं वो पीली पड़ने लगती हैं और धीरे धीरे वो सूखने के कगार पे हो जाती हैं। पहले पीली होंगी, फिर उसके बाद पत्तियाँ क्या होंगी, धीरे धीरे सूखना स्टार्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं वे हनी ड्यूब के रूप में, क्या ये जानते हो, ये जो लिक्विड होता है, इन्हें लिक्विड यूज करते हैं, इनको हनी ड्यू के नाम से जानते हैं। हनी ड्यू के रूप में ये लिक्विड को सिक्रेट करती हैं। क्या करती हैं, लिक्विड के सिक्रेट करती हैं और यहाँ से एक चपचिपा, चिपचिपा कह सकते हो, चिपचिपा पदार्थ का सिक्रेशन करती हैं। जैसे ये निकल जाएँगे ना, ससुरा गया तो गया, कुछ और छोड़ के जाएगा। क्या छोड़ के जाएगा, ये हनी ड्यू की बात करते हैं। तो नाम याद रखना मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कभी आपसे मल्टीपल चॉइस सीएसआईआर नेट में पूछा जाएगा, एमएससी एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा, ठीक। तो एमसीक्यू के लिए इंपॉर्टेंट है एंड वैसे भी ये इंपॉर्टेंट है। तो हनी ड्यू किसमें होता है, जो हमारा Pyrilla perpusilla होता है वो ट्रांसपेरेंट लिक्विड, स्टिकी लिक्विड, मतलब मीठा यहाँ पे स्टिकी लिक्विड का सिक्रेशन करता है, चिपचिपा पदार्थ का सिक्रेशन करता है। और ये जो चिपचिपा पदार्थ होता है, ये जो हमारे फंगस होते हैं, बोल रहा होगा इधर ही, जो हमारे फंगस होते हैं उसको क्या करता है, उसको अपनी ओर अट्रैक्ट करता है। यानी फंगस जो होते हैं उनको बुलावा देता है कि भैया आओ, हम पौधे को खा चुके हैं, तुम भी आओ और इसी समय लग जाओ। जब हमारा जो कवक होता है यानी फंगस होता है, वो जो प्लांट की तरफ अट्रैक्ट होता है, उस कंडीशंस में क्या होते हैं कि जो वहाँ पे हमको क्या मिलता है, जो मोल्ड कंडीशंस होते हैं यानी सूटी मोल्ड होते हैं, उनका डेवलपमेंट होने लगता है और पत्तियाँ धीरे धीरे ब्लैक पड़ जाती है। और जब पत्तियाँ ब्लैक पड़ जाएँगी तो वहाँ पे ग्रीन वाला पार्ट यानी क्लोरोप्लास्ट वाला पार्ट कम हो जाएगा। जब क्लोरोप्लास्ट वाला कम पार्ट कम हो जाता है तो हमारे जो Sugarcane होते हैं वो सही तरीके से फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाते हैं। जब फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा तो Sugarcane के अंदर जो मटेरियल बन रहा होता है या Sugarcane की जो ग्रोथ हो रही होती है वो Sugarcane की ग्रोथ रुक जाती है। यानी manufacturing food by sugarcane plant, यानी जैसे ही ये पूरे तरीके से अट्रैक्ट करती हैं, फोटोसिंथेसिस का जो रेट होता है वो भी काफ़ी लूज हो जाता है, जिसके वजह से हम लोग इनके अंदर जो फूड बनता है उसको सही तरीके से कंप्लीट नहीं कर पाते। और ध्यान देना, इसी वजह से जो अटैक के वजह से ही जो हमारे चीनी होती है, क्या जो शुगर होता है उसकी क्वांटिटी एंड क्वालिटी दोनों में लगातार इफेक्ट मतलब अभाव यानी प्रभाव देखने को मिल जाता है। यानी हमारा जो Pyrilla perpusilla है यदि अटैक ना करे तो हमारी शुगर का क्वालिटी एंड क्वांटिटी दोनों सही से बना रहता है। एंड ऐसा देखते हैं कि पर सेंटीमीटर इनकी बात करें कि शुगर की मात्रा तो बनी रहती है, और हम यहाँ बात करें कि लगभग लगभग जो कमी दर्शाई जाती है वो पाँच से दस परसेंट, ऐसे दो से दस परसेंट कह सकते हो, क्या टू से फाइव परसेंट कह सकते हो, टू से फाइव परसेंट लगभग लगभग हमारा जो मटेरियल है वो रिड्यूसिंग होने लगता है, यानी ख़त्म होने लगता है। और चीनी के कुल भाग की बात करें तो चीनी में पैंतीस परसेंट तक की कमी देखने के लिए मिल जाता है। कितना? थर्टी फाइव परसेंट तक की कमी देखने के लिए मिल जाता है। ये लाइन आप याद रखिएगा। अब हम जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल। तब तो काम ठीक था, तुमने खा भी लिया, तुमने फंगस को भी जन्म दे दिया, अब हम तुमको रोकेंगे कैसे? रोकने के लिए आप सब कहाँ जाओगे? दुकानदार के पास जाओगे, बीज भंडार पे। सही नॉलेज ना होने की वजह से वो फालतू सालतू दे देगा, काम भी नहीं करेगा और वो हम गंदा भी हो जाएगा, हमारा पैसा भी चला जाएगा। इकोनॉमिक तरीके से जाएंगे, इधर भी जा रहे थे और उधर भी जाएंगे। तो अब देखो हमारे पास प्रिवेंशन एंड कंट्रोल है। ये प्रिवेंशन एंड कंट्रोल आपको पूरी तरीके से फायदा करेगा। हमने खोज खोज के लिखा है, बड़ा इंपॉर्टेंट। वैसे देखो B.Sc में नोट्स की बड़ी प्रॉब्लम है। B.Sc MSc में हम मतलब कभी-कभी सोचते हैं कि कहाँ से पकड़ लिए ये ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन B.Sc वालों को, ये कभी-कभी, कभी-कभी लगता है। वैसे प्यार इतना मिलता है कि कोई दिक्कत ही नहीं होता कभी, लेकिन कभी-कभी लगता है कि बुक है, बाकी चीज़ें जो लिखते समय लगता है कि यार नोट्स तो मिल ही नहीं रहे हैं, हम लोग को इतना पढ़ाई नहीं गया था। तो प्रॉब्लम होती है कि कहाँ से खोजे, कहाँ से खोजे। तो इंटरनेट पे रिसर्च जारी होता है, कई लोग मिल के टॉपिक को खोजते हैं, सर ये होगा वो होगा, तब जाके एक शेड्यूल आंसरिंग हम लोग तैयार करके आपको देते हैं। जो बाकी बुक खरीद लो, आप बुक खरीदो, कुछ और जमाने में दिया होगा, पता नहीं क्या कह देते हैं सब, लिख मतलब क्या लिखे हैं। एक चीज़ को पढ़ना होता है, दस चीज़ दिए होते हैं, समझ में आता नहीं कि क्या करे क्या ना करे, ठीक। लेकिन हम लोग यहाँ पे हमारे पास आठ छोटे छोटे टॉपिक हैं, हम जल्दी से कवर कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट हमारे पास कह रहा है कि यहाँ पे जो इग है उनको मारने के लिए हमको सबसे पहले जो होगा, या फिर हम स्प्रे करते हैं वाटर के साथ किसका, फिनॉल का, यानी फिनॉल का स्प्रे करते हैं। फिनॉल को पानी में घोल के हम स्प्रे करें तो जो अंडे होते हैं वो काफ़ी नष्ट हो जाते हैं। पहला काम आप फिनॉल का छिड़काव कर सकते हैं। दूसरे काम के लिए बात करें, यदि हम लोग बात करें क्वांटिटी एंड नाइट्रोजन बात करते हैं, क्या नाइट्रोजन बैलेंस की बात करते हैं कि मिट्टी के अंदर सबसे बड़ी चीज़ है कि नाइट्रोजन को बैलेंस करना है, नाइट्रोजन ज़्यादा भी ना हो, नाइट्रोजन कम भी ना हो। हमारे जो किसान भाई होते हैं सबसे बड़ी चीज़ें उनमें है, जैसे मेरे घर भी पप्पा हैं, तो उनमें क्या होता है, वो लोग खेती में ना कभी भी मिट्टी का जांच नहीं कराते, वो लोग ऐसी खेती करते रहेंगे, मतलब कई सालों से खेती की जांच नहीं हुई है, ऐसी मिट्टी चल रहा है, यूरिया इतना देना है, हर साल उतना देना है, अब कभी पूछे ही नहीं कि ज़मीन से कि तुमको यूरिया चाहिए कितना। तो मिट्टी में जो नाइट्रोजन है, नाइट्रोजन है, उसकी मात्रा को आप बनाए रखेंगे इसमें। अब अब उसके बाद बनाए रखने के बाद सबसे बड़ी चीज़ होती है कि हम लोग रेजिस्टेंट वैरायटी को यूज करेंगे Sugarcane के, ठीक। क्या करेंगे, ऐसे Sugarcane की वैरायटी को चुनेंगे जो प्रतिरोधकता को दिखाती हो। जैसे हमारे पास क्या आता है, सी ओ तीन सौ पचासी आता है, ठीक, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट वैरायटी है और काफ़ी ज़्यादा Pyrilla perpusilla से अपनी बचाव कर लेता है, ठीक। आगे बात करते हैं, यहाँ पे रोस्टन क्रॉप की बात करता है, क्या रोस्टन क्रॉप की बात करता है, जितने भी सुथली, अ, फसलें होती हैं उनको उस मतलब खेत में नहीं होना चाहिए, उनको निकाल देनी चाहिए। और सबसे बड़ी बात, हमारा पांचवा पॉइंट कहता है स्प्रे करनी चाहिए किसको, हमको इंडोसल्फान होता है, एक कीटनाशक है, 0.25% का इंडोसल्फान मिल जाता है तो भी बहुत महकता है ये, ठीक। और इसके साथ साथ यदि इंडोसल्फान नहीं मिलता है, क्या इंडोसल्फान नहीं मिलता है तो आप इंडोसल्फान के जगह यहाँ पे फेट्रोथायोन, क्या यहाँ पे टू पॉइंट, ज़ीरो फाइव परसेंट का फिनेट्रोट्राइफॉन मिला सकते हो। ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है, क्या है, काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है किसके, Sugarcane के अंदर Pyrilla perpusilla को मारने के लिए। और छठे पॉइंट में देखें, यहाँ पे डस्टिंग के लिए, यानी जो डस्ट है उनमें इन्फेक्टेड पूरा क्राफ्ट है वहाँ के लिए हमारे पास B.Sc है 510 परसेंट तो इंपॉर्टेंट है। B.Sc को आप लगा सकते हो, कब लगा सकते हो, सितंबर के महीने में, सितंबर के महीने में आप लगा सकते हो, तो मोस्ट इफेक्टिव आपको देखने के लिए मिलेगा। वही बात करेंगे सातवें पॉइंट्स में, स्प्रे कर सकते हो यहाँ से zero point one two percent से लेकर zero point two five percent तक जितने भी हमारे क्या होते हैं वेटेबल, क्या बोलते हैं इसको, वेटेबल की बात कर रहा है एग्रोसाइट्स के, एग्रोसाइट्स एक कंपनी है, एग्रोसाइट्स के वेटेबल को आप यूज कर सकते हो, पाउडर को यूज कर सकते हो, यह भी काफी प्रभावी रूप में किसानों के साथ काम करता है। ठीक, अब कितना यूज करना है ये भी ध्यान दे दो। अब भैया इसका रेट होगा पर एकड़ की बात कर रहा है, पर, पर एकड़ कितना होना चाहिए, ये 30 से 40 गैलन की बात कर रहा है। मतलब देखो वैसे गन्ना बड़ा होगा, उसमें छिड़काव करने के लिए या फिर ड्रोन का यूज करो, ड्रोन तो उतना सब किसान यूज नहीं कर पाएंगे, मशीन का यूज कर रहे हो उसमें भी डंडे बांध के ऊपर से करोगे तो जाके छिड़काव अच्छे से होगी, ड्रोन से करोगे तो आपका ये 30 से 35 गैलन में हो जाएगा, नहीं तो आप मशीन से नॉर्मली छिड़काव करोगे तो ये 40 से 60 गैलन तक जाएगा। ठीक, वही बात करेंगे नंबर 8 की। नंबर 8 में स्प्रे भी कर सकते हो। दूसरा है यहाँ पे एड्रीन है, ठीक, एड्रीन का यूज कर सकते हो, एड्रीन इमल्सन आते हैं, एड्रीन इमल्सन का यूज कर सकते हो 0.1% वाला। ठीक, और इनका जो रेट होगा वो 500 लीटर पर एक पर एकड़ होगा, कितना 500 लीटर पर, पर एकड़ होगा। और एड्रीन के साथ B S C Y B S C max करके लगा सकते हो 10 लीटर कैरोसिन ऑयल के साथ। क्या कैरोसिन ऑयल के साथ किस लिए, यहाँ पे हम लोग क्रॉप के अंदर जो हमारे जितने भी क्रॉप, क्रॉप के अंदर इनको मिला के देते हैं, तो क्रॉप के अंदर जितने भी मटेरियल हैं यानी ईग हैं उनको हम लोग खत्म कर सकते हैं। यानी अलग-अलग बचाव के कंडीशंस हैं, हमने देखा ये अलग-अलग जो बचाव कंडीशंस है ये किस लिए इंपॉर्टेंट है, कितना इंपॉर्टेंट है, हमने कवर किया। हमने एक वीडियो में पूरा Pyrilla perpusilla को शुरुआत भी किया और खत्म भी कर दिया। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब आपसे पूछता क्या है, प्रिवेंशन पूछता है, प्रिवेंशन बताइएगा, लाइफ साइकिल पूछता है, लाइफ साइकिल बताइएगा, यहाँ पे कितना दिन रहता है वो, और यदि आप उसकी बॉडी में बात करते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन की बात करता है तो बताइएगा। पाँच पाँच नंबर में अलग अलग से क्वेश्चन आ सकता है, या फिर आपको 15 नंबर का क्वेश्चन आएगा, पूरा देख लीजिएगा, टू द पॉइंट्स आप नोटेड करके माइंड आउट कॉन्सेप्ट में आप अच्छे से बताइएगा। देखो मेरा क्लासेस बड़े होते हैं, उसके पीछे रीजन ये है कि हम लोग टाइम लेते हैं ताकि आपको सही तरीके से पॉइंट्स को समझा सके और बता सके। डोंट वरी, कोई प्रॉब्लम नहीं, सारा कोर्स टाइम से पूरा हो जाएगा, आप उसकी चिंता मत कीजिएगा। हमने प्रण लिया था कि आप जितना बोला गया है कि इतने टाइम तक आपका ये सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ये पेपर कंप्लीट हो जाएगा, तो पेपर कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि हम लोग डायरी से करते हैं। हाँ, बीच बीच में कभी कंडीशन आती है तो वीडियो को बैक टू बैक कर देंगे, काम हो जाएगा। तो मिलते हैं नए वाले क्लास में लेके नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए take care, bye bye and जय हिंद।